बिहार के अररिया जिले में जिला कृषि पदाधिकारी और चौकीदार के वायरल वीडियो मामले में बिहार सरकार ने जिला कृषि पदाधिकारी मनोज कुमार पर कार्रवाई करने के बजाय उन्हें प्रमोशन दिया। इस मामले में एएसआई गोविंद सिंह के सस्पेंड होने के बाद कृषि पदाधिकारी पर भी कार्रवाई की मांग उठ रही थी, मगर बिहार सरकार ने इसके उलट कृषि पदाधिकारी को प्रमोशन देते हुए उन्हें कृषि विभाग में ही उपनिदेशक बना दिया। इसके बाद अररिया के चौकीदारों में काफी रोष व्याप्त है। चौकीदार संघ के जिलाध्यक्ष का कहना है कि सरकार से उन्हें उम्मीद थी कि सरकार इस मामले में उन्हें न्याय देगी, मगर सरकार के द्वारा उसे प्रमोशन दिया गया, जिससे सभी चौकीदारों का मनोबल टूट गया है। इस कार्रवाई के बाद सभी चौकीदार अपने आप को ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं। चौकीदार संघ के जिलाध्यक्ष ने कहा कि जब तक हमारे चौकीदार को न्याय नहीं मिलेगा तब तक लॉकडाउन का पालन करते हुए अपने आवास पर आंदोलन करेंगे, जो लगातार जारी रहेगा।
देखिए, ये जो चौकीदार को जो कान पकड़ करके उठक बैठक कराए थे कृषि पदाधिकारी मनोज कुमार, जिसने जो है हम लोग वो देखे वायरल वायरल होने के बाद बहुत अफसोस हुआ और फिर ये भी चिंतित हुई कि इतना तन मन धन से हम लोग काम कर रहे हैं, दिन रात इकट्ठा होकर के भूखे प्यासे, और उसके बाद सरकार को लिखे न्याय के लिए, न्याय के जगह हम लोगों को जो है मनोबल को घटा दिया गया है, जिस पर हम लोग बहुत जो है चिंतित में हैं। और मैं यह भी जो है संघ के माध्यम से कहना चाहता हूं कि अब यह समय में हम लोग कल जो है परिवार के साथ लॉकडाउन को पालन करते हुए हम लोग उपवास में रहेंगे। इसके विरोध में ऐसा नहीं करना चाहिए। जो चौकीदार दफादार को मनोबल इतना टूटा है, कई जगह से हमको फ़ोन भी आ चुका है, मैसेज भी आ चुका है कि अध्यक्ष जी हम लोग जो आवाज़ उठाए, क्या हम लोग का यही जो है मिलना चाहिए? सज़ा उनको नहीं, सज़ा हमारा मनोबल को दिया गया है, मनोबल को गिराया गया है। आज हम समाज में जो है सर उठा के चलते थे, लेकिन आज हम समाज में सर झुका के चलना पड़ेगा, इस तरह से किया गया है। काफ़ी जो है हमारे चौकीदार समाज में काफ़ी जो है घबराहट, काफ़ी उन लोगों को चिंतित है।
क्या लगता है जिलेवासी का भी मनोबल गिरेगा इससे?
बिल्कुल गिरेगा, और पूरे जिलावासी नहीं पूरे प्रदेश का जो है हमारे दफादार चौकीदार का मनोबल जो है गिरेगा इससे। और वो लोग काफ़ी जो है चिंतित में है, अफसोस में है। ड्यूटी जाने के जगह ड्यूटी पर तो हैं, लेकिन उसका दिल में मायूसी छाया हुआ है।
क्या नाम हुआ आपका?
रामदेव पासवान, प्रमंडलीय सचिव, पूर्णिया प्रमंडल पूर्णिया, सह जिला अध्यक्ष, जिला शाखा अररिया, चौकीदार दफादार पंचायत।
बता दें कि कुछ दिन पहले अररिया में एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें जिला कृषि पदाधिकारी मनोज कुमार ने पुलिस विभाग में चौकीदार गणेश ततमा से उठक बैठक कराई थी। चौकीदार की गलती बस इतनी थी कि लॉकडाउन में चेकिंग के दौरान उसने अधिकारी की गाड़ी रोककर उनसे पास मांगा था, जिस पर कृषि पदाधिकारी इतना नाराज हो गए थे कि उन्होंने चौकीदार से उठक बैठक करवा दी। इस मामले में कार्रवाई करते हुए पुलिस विभाग ने मौके पर मौजूद एएसआई गोविंद सिंह को सस्पेंड कर दिया था।
इसके साथ ही बिहार के डीजीपी ने घटना पर नाराजगी जताते हुए होमगार्ड जवान से बात कर उसके प्रति संवेदना जताई थी। पंजाब केसरी टीवी के लिए अररिया से राकेश कुमार की रिपोर्ट।